God bless you, सदा सुखी रहो ये जो प्रणाम के उत्तर में हमारे मूँ से निकलते हैं न ये कोई साधारन शब्द नहीं है ये दुनिया के सबसे कीमती शब्द है आजकल हम इन बातों को महत्व देना बन करते जा रहे हैं पर यकीन मानिए जो प्रणाम के जवाब के रूप में आशरवाद हमें मिलता है ये हम किसी को देते हैं वो सौ फीस भी चमतकारिक शब्द होते हैं बेश कीमती शब्द होते हैं एक बहुत प्यारी कथा कहने जा रही हूँ महाभारत का युद्ध चल रहा था एक दिन दुर्योदन के व्यंग से आहत होकर भीश म पितामा ये घोशना कर देते हैं कि मैं कल पांडवों का वद कर दूँगा इस घोशना का पता जैसे ही पांडवों को चलता है तो उनके शिवर में बिचानी बढ़ जाती है सभी को भीश म पितामा के शमताओं के बारे में पता था इसलिए सभी अनिष्ट की आशंका से परिशान हो जाते हैं तभी श्री कृष्ण द्रौपदी से कहते हैं तुम अभी मेरे साथ चलो श्रीक्रिष्ण द्रौपदी को लेकर सीधे पितामा भीष्म के शिवर में पहुँच जाते हैं श्रीक्रिष्ण स्वयं तो शिवर के बाहर खड़े हो जाते हैं पर वो द्रौपदी से कहते हैं कि अंदर जाकर पितामा भीष्म को प्रणाम करो जैसे ही द्रौपदी ने शिविर के भीतर जाकर पिता महा भीश्म को प्रणाम किया तो पिता महा भीश्म के मुख से द्रौपदी के लिए ये आशिरवाद निकला अखंड सौभाग्यवति भाव जैसे ही ये आशिरवाद उनके मुख से निकला उसी शन उन्ही स्मरण हो आया कि आज ही तो उन्होंने पांडवों के वत की घोशना की थी और स्वम ही उन्होंने द्रौपदी को अखंड सौभाग्यवती रहने का आशिर्वात दे दिया फिर पिता महा भीश्म ने ज्रौपदी से पूछा पुत्री क्या तुम अपने राट को यहां अकेली आई हो या तुम्हें यहां श्री क्रिश्न लाए हैं तब ज्रौपदी ने कहा जी पिता महा और वो शिवर के बाहर ही खड़े हैं शिवर से बाहर निकलकर दोनों ने एक दूसरे को प्रणाम किया और पिता महा भीश्म ने कहा मेरे एक वचन को मेरे ही दूसरे वचन से काटने का काम केवल क्रिश्न ही कर सकते हैं शिवर से वापस लोटते समय, श्री कृष्ट में द्रौपती से कहा, तुम्हारे एक बार जाकर पिता महा को प्रणाम करने से, तुम्हारे पतियों को जीवन दान मिल गया है, अगर तुम प्रति दिन भीश्म धृत्रास्ट द्रोणोचारे आधी को प्रणाम करती होती, और हर घर में कलह कलेश का वातवरन रहता है, वो कहीं न कहीं इस बात के मूल से जुड़ा है, कि हम संसकार भूलते जा रहे हैं, हम जाने अन जाने अपने बड़ों की उपेक्षा करने लगे हैं, याद रखना कि हर चीज पैसे से खरीदी नहीं जा सकती, और ये भी याद रख कि हर बात का जवाब गूगल से नहीं मिलता, उसके लिए बुज़ुर्गों के पास भी बैठना पड़ता है, शरीर की खुराग के साथ साथ हमारी आत्मा को भी खुराग चाहिए, जो संसकारों से हमें मिलती है, हम भूलते जा रहे हैं आशुरवाद के महत्व को, आशुर प्रणाम अनुशासन है, प्रणाम शीतलता है, प्रणाम आदर सिखाता है, प्रणाम से सुविचार आते हैं, प्रणाम जुकना सिखाता है, प्रणाम प्रोध मिटाता है, प्रणाम आसुध हो देता है, प्रणाम अहंकार मिटाता है, प्रणाम हमारी संस्कृती है, आप को मेरा साधर प्रणाम